Hello everyone and welcome to Agri Hustlers. So आज का वीडियो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट्स के लिए होगा जिनका अभी अभी सीईटी का रिजल्ट लगा है। So first of all congratulations to all of you who got good score in MHT CET। और जिनका स्कोर अच्छा नहीं आया है, आपको डिप्रेस होने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो होना था हो चुका है, अब आप आगे की सोचिए। सो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। सो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम कुछ बेसिक्स पॉइंट्स कवर कर लेते हैं, उसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे जिसके बारे में शायद ही कोई यूट्यूब चैनल करता होगा, और एडमिशन के बाद हमें उसी चीज़ के बारे में सबसे ज़्यादा रिग्रेट होता है। मूविंग ऑन, सभी तो सिर्फ Bsc Agriculture के बारे में ही बात करते हैं, बट एग्रीकल्चर में और भी सारी ब्रांचेस होती है जिनके एडमिशन MHT-CET से ही होती है। सो, अभी मैं आपको एक लिस्ट बताऊंगा, आप अपने पसंद के हिसाब से ब्रांचेस चूज करिए। In BSc branches are Bsc Agriculture, Horticulture, Forestry and Community Science. And in BTech, Food Tech like Food Technology, Biotechnology and Agriculture Engineering. लेकिन इन सब में बेस्ट Bsc Agriculture होता है because आप सभी एग्री रिलेटेड एग्जाम्स के लिए एलिजिबल होते हो और बाकी ब्रांचेस को कहीं ना कहीं कुछ एग्जाम्स में रिस्ट्रिक्शन होते हैं। लेकिन अगर आपको कोई पर्टिकुलर फील्ड में स्पेशलाइजेशन करना है सो ये आपकी चॉइस है। नेक्स्ट हम कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स भी डिस्कस कर लेते हैं। सो 25 सितंबर तक ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन होगा, then 29 सितंबर को मेरिट लिस्ट लग जाएगी, 30 सितंबर से 3 अक्टूबर तक ग्रीवेंस अपलोड करना है, then 6 अक्टूबर को वो ग्रीवेंस डिस्प्ले हो जाएगा, then 8 अक्टूबर को फाइनल मेरिट लिस्ट लग जाएगी, then first round होगा 11 अक्टूबर को, then 12 अक्टूबर से 14 अक्टूबर तक आपको रिपोर्ट करना है, then second round लगेगा 18 अक्टूबर को, then 19 अक्टूबर से 27 अक्टूबर तक आपको रिपोर्ट करना है, then third round होगा 28 अक्टूबर को, सो 29 से लेकर 31 तक आपको रिपोर्ट करना है। So these are the tentative dates. Let's move on to important discussion. Basic information तो सभी देते हैं, like how to fill form, documents, colleges, dates etcetera. But इससे भी कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है how to fill colleges, ranking wise to get best college. इसके बारे में कोई बात नहीं करता और सबसे ज़्यादा लोग इसी में गलती करते हैं, जिसके कारण उनको अच्छे परसेंटाइल होने के बाद भी कोई नॉर्मल से कॉलेज में एडमिशन लेना पड़ता है। ये गलती मुझसे भी हुई थी, बट मेरी सिचुएशन कुछ और थी, बट आपकी सिचुएशन आपके हाथ में है। कॉलेजेस बस रैंकिंग से डिसाइड नहीं करने होते हैं, होते हैं लोकेशन से, हॉस्टल लाइफ से, कॉलेज लाइफ से, ट्रैवलिंग से, अपॉर्चुनिटीज से, लाइफस्टाइल से, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट से। इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कॉलेज फिल करने होते हैं। और इन सारी चीज़ों के insider information, like genuine insider information मेरे से बेटर कोई नहीं दे सकता, because इन सारी चीज़ों के प्रोज एंड कॉन्स मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। सो मैंने आपके लिए सारी रिसर्च करके काउंसलिंग सेशन का अरेंजमेंट किया है, जिसमें हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन देंगे, लाइक कौन से डॉक्यूमेंट्स लगा के आपके मार्क्स इंक्रीज हो सकते हैं और वो सारे पॉइंट्स जिसके बारे में हमने अभी डिस्कस किया है। और मेरे जैसे और भी कुछ एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स होंगे जो आपको काउंसिल करेंगे आपके area wise, likes and dislikes wise, आपके लाइफस्टाइल एंड ग्रेड्स के ऊपर। इंफॉर्मेशन छोड़ो, हम आपको आपको पूरी कॉलेजेस की लिस्ट ही दे देंगे जो आपके लिए बेस्ट होगी। एंड इस काउंसलिंग सेशन की फीस है three hundred and one rupees. It's not free because इसमें आपको आपके हिसाब से सारी कस्टमाइज इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी और जब तक आपके डाउट क्लियर नहीं हो जाते तब तक आपके साथ बात करके आपको गाइड किया जाएगा। सो, अभी कुछ लोग बोलेंगे सर आप सारी इन्फॉर्मेशन फ्री में क्यों नहीं दे देते? Actually I am not a full time YouTuber, ये सब मैं बस अपने हॉबी के लिए करता हूँ और मोर देन दैट आपको इंसाइडर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए करता हूँ। और वैसे भी सारे बीमारियों की दवाई अगर एक ही होगी तो डॉक्टर को तो घर बैठना पड़ेगा ना। Hope you understand. तो अभी आपको मेरे Instagram handle at the rate Agri Hustlers पर मैसेज करना है, वहाँ आपको आपके सेशन का शेड्यूल दे दिया जाएगा। और अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और Instagram हैंडल को फॉलो कीजिए और वहाँ भी मुझे मैसेज कीजिए। करिए परेशान, मैं हूँ आपके लिए ऑलवेज। आई होप आपको सब समझ आ गया होगा। फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स आप अपने सेशन बुक कर सकते हो। And all the best for your admissions. और इस वीडियो को प्लीज़ शेयर कीजिए, आपको दिक्कत नहीं होगी बट कहीं और कोई बच्चा अपने फ्यूचर को लेके बहुत टेंशन में होगा। सो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thanks for watching and good bye.